जब भी हस्बैंड वाइफ में लड़ाई झगड़ा होता है तो पत्नी अपने मायके चले जाती है और वहां जाने के बाद झूठे मुकदमा में पति और उसके परिवार वालों को फंसा देती है। ऐसी परिस्थिति को देखते हुए suprime court ने एक आदेश दिया है जिसमें कहा है कि चार सौ अंठानवे ए को खत्म कर दिया जाएगा। तो वह कौन सा मामला है इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं। अगर आप अपने पत्नी से परेशान हो चुके हैं और आपके ऊपर झूठा मुकदमा कर चुकी है तो बने रहिए इस वीडियो में, आप किस तरह से आप अपना बचाव कर सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताने वाला हूं। दोस्तों मैं हूं KUMAR PRADIP, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और Subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। suprime court में एक मुकदमा दाखिल होता है अर्चित गुप्ता बनाम स्टेट ऑफ हरियाणा। इस केस में यह देखा गया है कि 2008 में इन दोनों की शादी होती है। उसके बाद पत्नी 2021 में एफआईआर दर्ज कराती है अपने हस्बैंड और उनके परिवार वालों पे। जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो उस समय केवल हस्बैंड को दोषी करार देती है और उसके बाद जो उनके परिवार वाले हैं उनको बाइज्जत बरी कर देती है। इस परिस्थिति में परेशान होकर के हस्बैंड अपने हरियाणा हाई कोर्ट में पहुंचते हैं और वहां जाकर के सीआरपीसी सेक्शन चार सौ बयासी के तहत एक पिटीशन फाइल करते हैं और वहां कहते हैं कि जब मेरी शादी 2008 में हुई थी उस समय अगर मुझे दहेज मांगना होता, प्रताड़ित करना होता तो उसी समय या उसके एक साल के बाद या छः महीने के बाद मेरी पत्नी मेरे ऊपर मुकदमा की होती तो यह माना जाता। इस तरह से जब वहाँ आर्गुमेंट होता है, जज दोनों की बातें सुनती है, उस समय पत्नी कहती है कि ये लोग मेरा सैलरी रख, रख लेते हैं, जो मैं कमाती हूँ वो रख लेते हैं, उसके बाद मुझे मारते हैं, पीटते हैं, मुझसे हमेशा दहेज मांगते हैं। यह एलिगेशन लगाती है पत्नी। उस समय जब सुना जाता है दोनों पक्षों की बात तो हरियाणा हाई कोर्ट के द्वारा यह कहा जाता है कि भाई देखो आपने गलती किया है तो ट्रायल आपको भुगतना पड़ेगा। तो जो उसका हस्बैंड है अर्चित गुप्ता, यह वहीं नहीं रुकता है, वह चला जाता है suprime court. Suprime court जाने के बाद अर्चित गुप्ता वहां अपनी बात बताते हैं, कहते हैं कि 2008 में मेरी शादी हुई थी, उसके बाद 2019 और 20 में मैंने तलाक के लिए मुकदमा दाखिल किया था, डोमेस्टिक वायलेंस का भी मुकदमा दाखिल किया था। उसके बाद जब मेरी पत्नी को नोटिस इसका मिलता है तो उसके 11 महीने के बाद मेरे ऊपर झूठा एलिगेशन लगाती है कि मैं इनको मारता हूँ, पीटता हूँ और दहेज मांगता हूँ, जो कि एकदम गलत है। यह अपनी बात बताते हैं और उसके बाद यह भी कहते हैं कि जब पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल किया जाता है तो केवल मेरे ऊपर एलिगेशन लगाया जाता है और मेरे परिवार को छोड़ दिया जाता है। जज वहां पर स्टडी करते हैं पूरे केस को, तो यह देखते हैं और आदेश करते हैं। वहां कहते हैं कि सबसे पहले यह देखा जा रहा है इस केस में कि 2008 में शादी हुई थी, अगर कोई प्रॉब्लम होती तो उसके छः महीने या दो महीने या एक महीने के बाद ही केस किया जाता और यह माना जाता। यह एफआईआर पहले ही झूठा साबित हो चुका है। और दूसरी बात, जब 2019 और 20 में तलाक का मुकदमा दाखिल होता है, डोमेस्टिक वायलेंस का मुकदमा दाखिल होता है, तो उस समय जब पत्नी को नोटिस मिलता है तो देखा जा रहा है कि 11 महीने बीत चुके हैं, उसके बाद पत्नी एफआईआर दर्ज कराती है तो ऐसे ही यह साबित हो जाता है कि यह झूठा आरोप लगाया जाता है। और उसके बाद यह भी आदेश करती है suprime court की पुलिस के द्वारा जो जांच पड़ताल किया जाता है, तो इसमें यह देखना चाहिए कि जितने भी परिवार के सदस्य हैं उन पे केस होना चाहिए, नहीं तो केवल हस्बैंड को क्यों होना चाहिए। यह देखते हुए suprime court ने यह आदेश दिया है कि अर्चित गुप्ता के ऊपर जो एलिगेशन लगाया गया, एफआईआर दर्ज कराया गया, यह गलत है और इनके ऊपर कोई भी अब कार्रवाई नहीं होगी। और इसके साथ suprime court यहीं नहीं रुकती है, इसके बाद एक और आदेश देती है कि जो हाई कोर्ट है, अपना हाई कोर्ट के पास सीआरपीसी सेक्शन चार सौ बयासी के तहत कोई भी मुकदमा हो उसको केस करने की पावर है। तो जब चार सौ अंठानवे ए का मुकदमा होता है तो उसको सही से जांच पड़ताल किया जाए और वहां पर केस कर दिया जाए। अमूमन यह देखा गया है कि पत्नियां पति से बदला लेने के लिए, पति के घर को बर्बाद करने के लिए चार सौ अंठानवे ए का मुकदमा कर देती हैं और इस तरह से उनका परिवार बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, यह जानकारी आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इसका पीडीएफ मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप लोग वहां जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। और आपके साथ कोई प्रॉब्लम ऐसा चल रहा है तो यह केस दिखा करके आप अपना जीत करा सकते हैं, आप अपने पत्नी को सबक सिखा सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताने की कोशिश करता हूँ, कर रहा हूँ। दोस्तों, अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो मेरे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मुझसे जान सकते हैं, पूछ सकते हैं। आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने, जानने, सुनने के लिए। हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।